इमला लेखन जिसे सुरूत लेख कहा जाता है और इंग्लिश में कहा जाता है डिक्टेशन इसका अर्थ होता है सुन कर लिखना यह बहुत आवश्यक है कि किसी भी विद्यार्थी को कोई भी सब्द सुन कर लिखना आवश्याना चाहिए इसके लिए निरंतर अभ्यास की अतहम इस वीडियो में कक्छा पांचवी के पार्ट एक मैं अमर शहीदों का चारण इसके कुछ शब्द लेकर आए हैं सब्द सरल से कठिन के और है अर्थात पहले सरल सब्दों का इमला लिखवाया जाएगा उसके बाद धिरे धिरे कठिन सब्दों का लिखवाया जाएगा यहां मारा पहला भाग है इमला लेखन का इस वीडियो क्लास को अटेंड करने से पहले सभी विद्यार थी अपने पास एक कॉपी और पेंद अवस लेकर बैठे क्योंकि वीडियो में जो शब्द बोले जाएंगे उसको आपको लिखना है और लिखने के पश्चात लाष्ट में आप अपना इसकोर भी चेक करेंगे कि आपका कितना शब्द सही हुआ तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले आप अपने कॉपी में इस प्रकास लिख लिज बेल आइकन दबा लिजे क्योंकि इसमें आपके लिए बहुत ही उप्योगी वीडियो आते हैं तो चलिए आप सभी त्यार हो जाएए मैं पहला शब्द बोल रहा हूँ हूं पहला शब्द है अमर आप सभी शब्दों को सुनकर लिखेंगे मैं यहाँ पर उसके लिए जग यश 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 तीसरा शब्द है यह यह चौंथा शब्द है सच सच पांचवा शब्द हम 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 छटा सब्द पर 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 साथवा सब्द है चलकर चलकर अगला शब्द है उन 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 अगला शब्द है फसल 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 अगला शब्द है अगर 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 अगला शब्द न न अगला शब्द इस इस अगला शब्द है ध्यान से सुने उस उस इसके बाद का शब्द है वह वह और आखरी शब्द है कहकर कहकर अब इन शब्दो को आए चेक करते हैं कि आपने कितना सही किया आप अपने स्कोर को एक बार चेक कर लिजेगा टोटल हमने 15 शब्द बोले 15 शब्दे में जितना आपका सही होगा उतना ही आपका स्कोर है आप अपने स्कोर को हमारे इस वीडियो में कमेंट के माध्यों से भेजेंगे जिसमें सबसे पहले आप अपना नाम लिखेंगे और स्कोर लिखेंगे ठीक है, तो चलिए मैं शब्दों को लिख रहा हूँ, आप लोग चेक करते चाहिएगा अमर यश यह सच हम पर चल कर उन फसल अगर न इस उस वह कहकर आप चेक कर लिजेगा और आपका जितना स्कोर है कमेंट करके बताईएगा भाग दो के वीडियो में हम आ की मातराशे बनने वाले शब्दों का इमला लिखवाएंगे यह वीडियो आपको कैसा लग अवश्चा बताईएगा और सभी विद्यार्थियों तक शेयर कीजेगा जुड़े रहिए उज्वल लक्ष यूटूब चैनल से नमस्कार